Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के Direct Tax Collection की, जो कि पिछले साल के मुकाबले अभी तक 48.4% बढ़ चुका है। तो इस टॉपिक को हम आज के वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई गवर्नमेंट किन किन सोर्सेज से पैसा कमाती है और उसको कहां कहां खर्च करती है। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई गवर्नमेंट पैसा कैसे कमाती है, तो अगर गवर्नमेंट के इनकम सोर्सेज की बात की जाए तो इनका सबसे बड़ा रेवेन्यू जो है वो टैक्सेस की कलेक्शन से आता है। जैसे कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से ये 16% रेवेन्यू अपना अर्न करते हैं। उसके बाद जो इनकम टैक्स ये लगाते हैं उससे 15% और जो कंपनीज के ऊपर कॉर्पोरेट टैक्स लगाया जाता है उससे भी 15% गवर्नमेंट अर्न करती है। इसके अलावा इनकी यूनियन एक्साइज ड्यूटीज होती है, कस्टम ड्यूटी होती है, जहां से लगभग 7 और 5% गवर्नमेंट अर्न करती है। इसके अलावा कुछ इनका नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है जहां से गवर्नमेंट 5% अर्न करती है। नॉन टैक्स रेवेन्यू में ये सब आइटम्स आती हैं, जैसे कि जो इनकी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनी है, आरबीआई वगैरह से इनको डिविडेंड और प्रॉफिट आता है। इसके अलावा ये लाइसेंस इशू करते हैं, जैसे पेट्रोलियम लाइसेंस हो गया, पावर की सप्लाई फी वगैरह लेते हैं, कम्युनिकेशन और ब्रॉडकास्टिंग की फीस लेते हैं, और रोड्स ब्रिजेस यूसेज जो फीस होती है टोल वगैरह वो लेते हैं, एग्जामिनेशन फीस लेते हैं जो एप्लीकेंट्स वगैरह यूपीएससी वगैरह के एग्जाम देते हैं, दूसरे एग्जाम्स देते हैं। इसके अलावा जो इंडस्ट्री को पुलिस सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, तो इस तरह से जो नॉन टैक्स रेवेन्यू होता है उससे भी ये लगभग 5% के आसपास अर्न करते हैं। और इसके बाद 2% के आसपास आता है इनका नॉन डेट कैपिटल रिसीट, यानी कि जैसे डिसइन्वेस्टमेंट करती है। अभी पीछे एयर इंडिया में अपना गवर्नमेंट ने स्टेक बेचा और काफी सारी गवर्नमेंट एंटिटी में ये आईपीओ लेकर के आती हैं, तो उससे ये 2% के आसपास अपना रेवेन्यू जनरेट करती है। और बाकी जो पैसा बच जाता है, यानी कि जितना इनका खर्चा है और इस रेवेन्यू को हटाने के बाद अगर और पैसे की जरूरत होती है तो वो गवर्नमेंट बोरोइंग्स और अदर लाइबिलिटीज के थ्रू, जिसमें कि government securities, treasury bills, bonds वगैरह इशू करके गवर्नमेंट अपना 35% का जो रेवेन्यू है वो जनरेट करती है। तो ये एक बहुत बड़ा हिस्सा है, यानी कि सबसे ज्यादा इनका बोरोइंग से आता है। और अब अगर बात की जाए कि भाई गवर्नमेंट पैसे को खर्च कहाँ करती है, तो सबसे पहले तो जो ये बोरोइंग्स की जाती है इसके ऊपर जो इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, तो लगभग 20% जो हमारा ओवरऑल खर्चा है वो इंटरेस्ट पेमेंट में जाता है। इसके अलावा जो यूनियन गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो टैक्सेस कलेक्ट करती है उसका जो शेयर है वो स्टेट को ट्रांसफर करती है, जो ओवरऑल खर्चे का 17% है। उसके अलावा सेंट्रल की जो सेक्टर स्कीम्स हैं जैसे कि मनरेगा वगैरह, उनके ऊपर 15% खर्च किया जाता है। ये 100% सेंट्रल के द्वारा स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं। इसके अलावा फाइनेंस कमीशन है, वो रूरल और अर्बन एरियाज में अपने पैसे को ट्रांसफर करता है, जो कि 10% गवर्नमेंट का खर्चा है। इसके अलावा बहुत सारी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स है जो कि सेंट्रल के द्वारा स्पॉन्सर की जाती है, बट स्टेट्स इनको इंप्लीमेंट करता है, जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन एक इसका एग्जांपल है, इसमें 9% का खर्चा होता है। उसके बाद डिफेंस में 8% का खर्चा होता है, सब्सिडीज दी जाती हैं बहुत सारी गवर्नमेंट के द्वारा जिसके ऊपर 8% का लगभग खर्चा होता है, और बाकी का जो होता है 9% मिसलेनियस अदर एक्सपेंडिचर होता है। तो इस तरह से गवर्नमेंट पैसा कमाती है और खर्च करती है। और अब अगर स्पेसिफिकली Direct Tax Collection की बात की जाए, जैसा कि हमने पिछले पेज में डिस्कस किया कि गवर्नमेंट का जो टोटल रेवेन्यू है उसमें से 15% पर्सनल टैक्स से और 15% कॉर्पोरेट टैक्स से आता है। तो आज इस अगर सेक्शन की हम बात करें तो जो भारत का Direct Tax Collection है करंट फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021-22 का, वो pre-pandemic लेवल से भी ज्यादा हो चुका है और इसके अलावा जो इस साल के बजट में estimates दिए गए थे उसको भी इन्होंने एक्सीड कर लिया है। अगर नंबर टर्म्स में बात की जाए तो पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के मुकाबले अभी तक यानी कि 16 मार्च तक का डेटा रिलीज हुआ है, उसमें हमारा डायरेक्ट टैक्स जो कलेक्शन है 48.4% बढ़ा है और 2020 के मुकाबले अगर हम कंपेयर करें तो 42.5% बढ़ा है। हालांकि पिछले दोनों सालों में पेंडेमिक की वजह से टैक्स कलेक्शन में कमी देखी गई थी, लेकिन अगर हम pre-pandemic लेवल यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2019 से भी कंपेयर करें तो ये 34.96% बढ़ा है। तो यानी कि गवर्नमेंट की जबरदस्त कमाई हुई है डायरेक्ट टैक्स से। और जो हमारे बजट के एस्टिमेट थे ग्यारह लाख आठ हजार करोड़ और जो इसको रिवाइज करके बारह लाख पचास हजार करोड़ किया गया था, दोनों को ही इसने बीट कर दिया है। अभी तक इस फाइनेंशियल ईयर में तेरह लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए का नेट बेसिस पे यानी कि रिफंड के बाद टैक्स कलेक्ट किया जा चुका है। और आने वाले दिनों में, क्योंकि अभी ये 16 मार्च तक का डेटा है तो दो हफ्ते का टाइम और बचा है, तो ये नंबर्स बढ़ेंगे जब फर्दर नंबर्स अपडेट किए जाएंगे इस फाइनेंशियल ईयर के। और अगर एडवांस टैक्स की बात की जाए तो वो भी पिछले साल के मुकाबले 40.75% ज्यादा रहा है और 2020 के मुकाबले 50.56% ज्यादा रहा है। और अगर pre-pandemic से भी कंपेयर करें तो 2019 के मुकाबले 30.82% हमने एडवांस टैक्स भी ज्यादा कलेक्ट किया है। आप यहाँ पे चार साल का डेटा देख सकते हैं, चाहे वो नेट बेसिस पे हो, चाहे ग्रॉस बेसिस पे हो या इवन एडवांस टैक्स बेसिस पे हो, 2022 के नंबर आपको स्पेशली बहुत ही ज्यादा दिखेंगे, यानी कि जबरदस्त कमाई हो रही है गवर्नमेंट की डायरेक्ट टैक्स के थ्रू। और अगर इनका एग्जैक्ट नंबर की बात की जाए तो तेरह लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए का टैक्स अभी तक कलेक्ट किया जा चुका है, जिसमें से कि कॉर्पोरेट टैक्स जो है रिफंड के बाद सात लाख उन्नीस हजार करोड़ का है और पर्सनल इनकम टैक्स जिसमें कि अगर हम सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स जैसे कि शेयर्स पे जब हम ट्रेड करते हैं तो पे करते हैं उसको भी मिला लिया जाए तो 6.4 लाख करोड़ अभी तक कलेक्ट किया जा चुका है। और ये नंबर थोड़े से बढ़ेंगे अगर हम दो वीक का और डेटा इसमें जब ऐड करेंगे। और अगर ग्रॉस कलेक्शन की बात की जाए यानी कि रिफंड से पहले तो पंद्रह लाख पचास हजार करोड़ रुपए ग्रॉस कलेक्ट किया गया है, जिसमें से कॉर्पोरेट टैक्स 8.36 लाख करोड़ है और पर्सनल टैक्स 7.1 लाख करोड़, और इसमें से रिफंड 1.87 लाख करोड़ के इशू किए जा चुके हैं अभी तक।
और अब अगर हम ग्रॉस कलेक्शन जो पंद्रह लाख पचास हजार करोड़ रही है उसका ब्रेकअप देखें तो इसमें से सबसे ज्यादा आया है टीडीएस के जरिए छह लाख छियासी हजार करोड़ रुपए के आसपास, और उसके बाद एडवांस टैक्स से छह लाख तिरसठ हजार करोड़ के आसपास गवर्नमेंट ने कलेक्ट किया है। इसके अलावा सेल्फ असेसमेंट टैक्स से लगभग एक लाख चौंतीस हजार करोड़। तो ये तीन मेन सोर्सेज है। इसके अलावा जो regular assessment, dividend distribution tax और टैक्स जो अदर माइनर हेड्स के थ्रू होता है उसके द्वारा भी कलेक्शन की गई है। और अगर एडवांस टैक्स की बात की जाए जो छह लाख बासठ हजार करोड़ का आप अमाउंट देखेंगे, इसमें से कॉर्पोरेट्स ने एडवांस टैक्स चार लाख चौरासी हजार करोड़ रुपए पे किया है और पर्सनल जो टैक्स है उसमें 1.78 लाख करोड़ का एडवांस टैक्स पे किया गया है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। अगर आपकी कोई भी फीडबैक है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट देके हमें बताइए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.